दोस्तो ये है पिकॉक यानि के मोर हमारे भारत का राश्ट्रियो पक्षी आप देख सकते हो किस तरह से मोर मेरे मम्मी के हाथ में दाने खा रहा है गाइस ये जो मोर होते हैं न वो काफी ज़ाधा डरते हैं हमसे और हम इंसानों ने ही उनके अंदर ये डर बिठा रखा है आपसे बता भी नहीं सकता सभी नहीं लेकिन काफी लोग इस मोर को बेदर्दी से मार भी देते इसलिए इनकी पॉपिलेशन भी कम हो रही है पाकी आप देख सकते हो ये मासुम सब पक्षी किस तरह से हम पर भरोसा कर रहा है और हमारे हाथ से दाने खा रहा है लेकिन कई बार हम इनसानों पर भरोसा करने की वज़े से ही इस मासुम की जान चली जाती है ये बिचारा पक्षी कहां जानता है हम इनसानों को अब इसे थोड़ी ना पता है किस पर भरोसा करना चाहिए और किस पर भरोसा नहीं करना चाहिए मोर, कबुतर, छिडिया ये सारे जो पशु-पक्षी होते हैं बिचारे बहुत भोले होते हैं इन्हें लगता है हर इंसान एक जैसा होगा और हर इंसान अच्छा होगा इसलिए वो हम पर भरोसा कर लेते हैं लेकिन दोस्तों हम क्या करते हैं? पहले उन्हें दाना खिलाते हैं फिर या तो उन्हें पालने के भाने से पिंजरे में कैद कर देते हैं या फिर उनकी हर्त्या कर देते हैं ऐसा करने वाले लोगों से मैं बस एक सवाल पूछना चाऊँगा क्या इन्हें हमारी तरह अपनी जिन्दगी आजादी से जीने का हग नहीं है और अगर है तो हम इनके साथ ऐसा क्यों करते हैं इस विशवय पर आपके क्या विचार है हमें कॉमेंट करकर जरूर बताना और दोस्तों अगर आपको वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज सब्सक्राइब करकर हमें 500 सब्सक्राइबर्स तक पहुँचने में मदद कर देना और दोस्तों वीडियो को लाइक करकर शेयर जरूर करना ताकि ये वीडियो हर भारतिया तक पहुँचे और गाइस मैं आप सबसे रिक्वेश्ट करना चाहता हूँ आप अगर कहीं पर भी मोर के साथ या किसी भी पक्षी या प्राणी के साथ कुछ गलत होता देखो तो चुप मत बैठना उसके खिलाफ आवाज जरूर उठाना जय हिंद